जी हाँ दोस्तों, थ्री बी लेट फाइलर्स के लिए हाई कोर्ट का एक इम्पोर्टेंट अपडेट है जो आपके साथ इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो असेसी ने यहाँ पे अपनी थ्री डी थ्री बी को लेट फाइल किया, ठीक है, G S T R three B को लेट फाइल किया for financial year seventeen eighteen to twenty twenty one. Late file अगर आप थ्री बी को करते हैं तो उसके क्या कंसिक्वेंसेस होते हैं? लेट फीस तो आपको पे करनी ही पड़ती है, साथ ही लेट पेमेंट ऑफ टैक्स पे इंटरेस्ट आपको पे करना होता है। उसी के साथ साथ जो एक बड़ा नुकसान आपको होता है वो होता है आईटीसी का, क्योंकि यदि आपका आईटीसी टाइम बार्ड हो जाता है तो उस केस में आप अपना आईटीसी क्लेम नहीं कर पाते। सोलह चार की जो कंडीशंस हैं वो आपको सेटिस्फाई करनी होती हैं। तो यहाँ पे एसएससी की जो लेट, जो लेट फाइलिंग की वजह से उसका जो आईटीसी क्लेम है वो डिनाई किया गया क्योंकि वो टाइम बार्ड हो गया। अब ये डिनाइल किस बेसिस पर था? That tax paid to supplier was not remitted to the state exchequer. The finance bill 2024, तो फाइनेंस बिल में एक नई अमेंडमेंट प्रपोज की गई, की गई है, ठीक है, जिसके लिए कि काफ़ी सारी रिप्रेजेंटेशंस गई थी इस तरह के आईटीसी के लिए जो कि टाइम बार्ड हो गया था, क्योंकि अब तो क्या हो गया है कि आपकी आईटीसी क्लेम करने की जो डेट थी उसको ही परमानेंटली एक्सटेंड कर दिया गया है तीस नवंबर तक। पहले जो आपको आईटीसी क्लेम करना होता था वो करना होता था कि जब पर्टिकुलर फाइनेंशियल ईयर आपका एंड हो जाता है तो उसके बाद जो सितंबर महीने की थ्री बी फाइलिंग की ड्यू डेट रहती है तो उस ड्यू डेट तक आपको आईटीसी क्लेम करना होता था। उसके बाद अगर आप फाइल कर रहे हैं थ्री बी तो आप आईटीसी क्लेम नहीं कर पाते थे, ठीक है, ड्यू डेट के बाद अगर फाइल कर रहे हैं। लेकिन अब ये डेट परमानेंटली तीस नवंबर कर दी गई, तो अब तो कोई दिक्कत नहीं थी। लेकिन जो पिछले फाइनेंशियल ईयर हैं जिनका कि आईटीसी डिनाई किया गया इस वजह से कि वो टाइम बार्ड हो गया है सोलह चार के अकॉर्डिंग, तो वहाँ पे फाइनेंस बिल में एक अमेंडमेंट प्रपोज की गई है for allowing ITC claim for return up to तीस नवंबर 2021 तक अगर आपने फाइल कर दी है इन फाइनेंशियल ईयर्स की रिटर्न तो आपको आईटीसी मिल जाएगा, ठीक है, कि स्पेसिफाइड फाइनेंशियल ईयर जो सत्रह अठारह से स्पेसिफाई किए गए हैं बीस इक्कीस तक। तो कोर्ट ने रिकॉग्नाइज किया असेसी का case due to the proposed amendment और वहाँ पे इंटरिम रिलीफ जो है ग्रांट किया गया इस केस के अंदर। The court restrain the coercive actions उसके against subject to partial payment with further hearing after the passage of finance bill 2024। तो फाइनेंस बिल की ये अमेंडमेंट भी हमने आपके साथ डिस्कस करी है अपनी वीडियो में। तो ये एक इम्पॉर्टेंट अपडेट था हाई कोर्ट का अधिराज डिस्ट्रीब्यूटर लिमिटेड के केस में। तो ऐसे काफ़ी सारे केसेस हैं जिनमें कि इस तरह का जो रिलीफ है वो आपको मिल सकता है। तो इन केसेस का रेफरेंस लेकर के आप भी अभी जो है नोटिफिकेशन नहीं आई है उसकी, ठीक है, सर्कुलर आएगा जैसा कि अभी काउंसिल मीटिंग में बोला गया है।